राहत फ़तेह अली खान का जन्म 9 दिसंबर 1974 में फैसलाबाद, पाकिस्तान में हुआ था। ये खानदानी म्यूजिकल फैमिली में पैदा हुए थे। इनके बाप दादा सभी म्यूजिक से जुड़े हुए थे, इसलिए कह सकते हैं कि इनको म्यूजिक विरासत में मिला है। ये लेजेंडरी फेमस कव्वाल सिंगर मरहूम नुसरत फ़तेह अली खान के भतीजे हैं। इनके पिता का नाम फारूक फ़तेह अली खान है और इनके दादा फ़तेह अली खान साहब थे, जो अपने ज़माने के मशहूर सूफी सिंगर रह चुके हैं। जब राहत साहब तीन साल के थे तभी से इनको म्यूजिक में तालीम मिलनी शुरू हो गई थी। ये अपने पिता और चाचा के साथ रहा करते थे, उनको देखकर रियाज किया करते थे। राहत साहब ऐसे ही कई सालों तक म्यूजिक सीखते रहे। राहत साहब ने पहली बार अपने दादाजी की डेथ एनिवर्सरी में नौ साल की उम्र में स्टेज पर परफॉर्म किया था, जिसे सभी ने बहुत पसंद किया था। पंद्रह साल की उम्र में राहत साहब ने कव्वाली ग्रुप ज्वाइन किया, जिसमें उनके चाचा भी उनके साथ थे। इस तरह राहत साहब ने कई बड़े बड़े कॉन्सर्ट ज्वाइन किए और चाचा के साथ परफॉर्म भी किया। उन्नीस सौ पचासी तक राहत साहब ने बड़े बड़े कॉन्सर्ट में सोलो परफॉर्म करना शुरू कर दिया था और इस तरह राहत साहब की आवाज़ सभी जगह चाहने लगी। राहत साहब को बॉलीवुड में पहला मौका पाकिस्तानी म्यूजिक डायरेक्टर सज्जाद हसन ने बॉलीवुड फिल्म पाप में दिया था और गाने के बोल थे मन की लगन। ये गाना और आवाज़ दोनों ही बॉलीवुड को भा गई। इसके बाद रोहेल हयात और फैजल रफ़ी ने राहत साहब से महेश भट्ट की फिल्म कलयुग में गाना गवाया, जिया धड़क धड़क जाए। ये सॉन्ग फिल्म से ज़्यादा हिट हुआ। राहत फ़तेह अली खान की आवाज़ को कई फिल्म मेकर ने अपनी फिल्म में दोहराया और सभी के सभी गाने हिट साबित हुए। इन्होंने आमिर खान, सलमान खान, शाहरुख खान, अक्षय कुमार, अजय देवगन कई बड़े बड़े सितारों के लिए राहत साहब ने बड़े बड़े गाने गाए हैं। 2009 में लव आजकल के सॉन्ग आज दिन चढ़िया के लिए इनको बेस्ट स्टार स्क्रीन अवार्ड मिला। तो my name is Khan के सॉन्ग सजदा और दिल तो बच्चा है जी के लिए ये बेस्ट फिल्म फेयर अवार्ड भी जीते।
दिल तो बच्चा है जी।
2010 में ही राहत साहब ने तेरे मस्त मस्त दो नैन के लिए big star entertainment award best singer, Mirchi music award best singer, IIFA award और अप्सरा अवार्ड जीते। राहत फ़तेह अली खान ने 2003 से लेकर 2018 तक बॉलीवुड में हर बड़े स्टार को अपनी आवाज़ दी है। 2018 के बाद इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन खराब होने की वजह से बॉलीवुड ने पाकिस्तान आर्टिस्ट और म्यूजिशियन के साथ काम करना बंद कर दिया, जिसके चलते काफ़ी टाइम से राहत फ़तेह अली खान साहब बॉलीवुड के लिए कोई गाना लेकर नहीं आ पा रहे हैं। इस बीच राहत साहब की एल्बम ज़रूरी था काफ़ी फेमस और पॉपुलर रही। ये गाना भी राहत साहब ने दुबई में रिकॉर्ड किया था और ये गाना वहीं शूट भी हुआ था। हम उम्मीद करते हैं कि भारत पाकिस्तान के रिलेशन जल्द ठीक होंगे और फिर एक बार राहत साहब के गाने सुनने को मिलेंगे।
पीपल एंड हिस्ट्री के लेटेस्ट बायोग्राफी अलर्ट के लिए बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।